स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो camera Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Blackmagic Pocket Cinema Camera 6K Pro के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि इससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिए, क्योंकि ये Blackmagic 6K जो उन्होंने रिलीज़ किया था उसी का रिफ्रेश है। मतलब समझिए कि इसी के जितने हार्डवेयर थे, जितने कोर थे, उसके लेके मतलब दोबारा से रीपैकेजिंग किया गया। तो कोर technology यानी कि जो सेंसर है, जो कोडेक्स है, जो फ्रेम रेट्स है, हर चीज़ एग्जैक्टली 6K जैसा है। बस इसमें आ, मतलब समझिए फिजिकल बॉडी पे काफ़ी मेहनत किया गया है। और इसका मतलब समझिए कस्टमर से जितने फीडबैक आए सिक्स के को लेके फोर के को लेके, जो काफ़ी पब्लिक का जो फीडबैक को कलेक्ट किया गया, उसके बेसिस पे इसमें काफ़ी सारे अपडेट्स इंप्रूवमेंट्स किया गया और मार्केट Competition के हिसाब से इसे अपडेट किया गया है। तो आइए देखते हैं एक्चुअली अपडेट हुआ कहाँ है। तो मेन अपडेट हुआ है Ergonomics में, यानी कि सबसे बड़ा है Blackmagic का प्रॉब्लम, क्योंकि Blackmagic ये बैटरी ऑपरेटेड camera नहीं बनाता, ब्रॉडकास्ट camera बनाता है। ब्रॉडकास्ट camera तो सारे सीधे वायर पे चलते हैं, तो इनके पास अपना बैटरी नहीं है। तो इनके पुराने camera में यानी कि सिक्स के में बैटरी लगता था, कैनन का बैटरी लगता था, तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। बात था कि अगर आप उसमें बैटरी ग्रिप लेते थे तो उसमें सोनी का बैटरी लगता था। तो इस बार उन्होंने वो डिज़ाइन को चेंज किया। अब बैटरी ग्रिप और camera में एक ही बैटरी लगता है, यानी कि आप एक ही का खूब सारा बैटरी खरीद लेंगे, जो कि हमेशा ज़्यादा बेटर रहता है। आप कभी नहीं चाहोगे कि दो अलग अलग बैटरी को रखोगे, दो अलग अलग चार्जर को रखो, वो सिर्फ पैसा बर्बादी करता है। तो उन्होंने एक बहुत बड़ा डिज़ाइन फ्लॉ को सुधार दिया। इसमें Sony N P F five seventy इस्तेमाल कर रहे हैं। और इस बार इन्होंने एक चीज़ और अच्छा सुधारा कि मतलब जनरली बैटरी ग्रिप सारी कंपनी की टट्टी ही रहती है, सिर्फ फूजी का और एक दो ठो नाइकॉन का अच्छा था, जिसमें ये रहता है कि बैटरी बॉडी के अंदर रहेगा, camera का बॉडी जो है उसके अंदर एक बैटरी रहेगा और बाहर से इंडिपेंडेंटली कम्युनिकेशन रहेगा, जो फूजी काफ़ी अच्छे तरीके से करता है। तो इससे फ़ायदा ये रहता है कि आप तीन बैटरी पे चलते हैं। और इसका एक और फ़ायदा आपको मिलता है कि जनरली अगर आपका मान लीजिए एक बैटरी जो आपने लगाया है camera बॉडी के अंदर जो है, जो पूरी तरह से फुल्ली चार्ज अगर रहा, आप ये दो बैटरी को हॉट स्वैप कर सकते हैं। मतलब camera चल रहा है, रिकॉर्डिंग हो रहा है, आप देखिए कि नीचे का दो बैटरी डाउन हो गया, ठीक है, खोलिए, ट्रे निकालिए, आप इंटरनल बैटरी पे चलेगा, दोनों नया बैटरी लगाइए लगाइए और कंटिन्यूसली चलते रहिए। तो ये बहुत बड़ा बात है। जो लोग खासतौर पे लॉन्ग टर्म शूटिंग करते हैं वो लोगों के लिए ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप लाइव कर, मतलब आप लिटरली एक बैटरी निकाल दो, उसको चार्ज में लगा दो और उस टाइम आपका camera चलता रहेगा। तो ये बहुत बड़ी बात है। और तीन बैटरी के साथ, मतलब ये सिक्स के पे आ, मतलब प्रो रेस पे बात करें या रॉ पे बात करें, आराम से आपको दो से तीन घंटा तक चल सकता है, जो कि बहुत बड़ी बात है। मतलब सिनेमा camera के हिसाब से वो बहुत बड़ी बात हो जाती है। फिर इन्होंने स्क्रीन का जो सबसे कॉमन फीडबैक है, भैया आप स्क्रीन दे रहे हो एकदम पाँच इंची का बम बम दे रहे हो, लेकिन वो उसमें टिल्टिंग उल्टिंग ना होने के चलते हमेशा यूजलेस हो जाता है। तो इस बार टिल्टिंग दिया, फ्लिप आउट नहीं दे रहे, पता नहीं इन लोग के दिमाग में कौन सा डैमेज है कि फ्लिप आउट हम नहीं देंगे, मरियो जाएँ, लेकिन ठीक है टिल्टिंग दिया, जो कि काफ़ी बेटर है। खास करके काफ़ी लोग इसमें ये करते हैं, मतलब बैटरी वी माउंट बैटरी जो सिनेमा बैटरीज होते हैं उसको पीछे से लगाया जाता है। तो उस केसेस में ये होता है कि भैया स्क्रीन पर ही आपको सारा चीज़ करना है, क्योंकि टच स्क्रीन है, तो अगर स्क्रीन अगर से फ्लिप आउट होता है तो आपको एक अच्छा कंट्रोल ऑप्शन मिलता है। और इस बार डिस्प्ले पे भी मेहनत किया गया। मेन लोगों का शिकायत आता है कि भैया आपका डिस्प्ले ये नहीं है, ब्राइट नहीं है, उसका ल्यूमिनेंस आउटपुट ज़्यादा ब्राइट नहीं है। तो इस बार इसको 3 गुना ज़्यादा ब्राइट किया गया, तो इसका फ़र्क पड़ता है कि आप अगर आउटडोर इन्वायरमेंट में हैं तो ये स्क्रीन को आप अच्छे से देख पाएंगे, तो ये भी किया गया है। और फिर इन्होंने ऑप्शनल EVF भी दे दिया कि ऊपर में ये कैप जो है आप खोल दिए, मतलब आप समझिए आपको ये बॉक्स में नहीं आएगा, आपको एक्स्ट्रा खरीदना पड़ेगा, ऑप्शनल एक्सेसरीज है और उसमें आपको EVF मिल जाएगा, जो कि सिनेमा camera में EVF काफ़ी इंपॉर्टेंट, मतलब हम लोग सिनेमा डायरेक्टर को देखते हैं कैसे उनका एक आँख हमेशा EVF पे लगा रहता है, तो इसमें भी EVF दे रहे हैं। और इससे डिपेंड करता है कि मतलब कुछ लोगों के लिए ज़रूरी है EVF चाहिए उनको, वो लोग Blackmagic नहीं खरीद रहे थे क्योंकि EVF नहीं है, तो उन लोगों के केस में होगा भैया शांति से ये हम खरीद लेते हैं, और जिनको है कि नहीं यार मेरा EVF के बिना ही काम चलता है वो बिना उसके रखें, तो ये ऑप्शन भी दे दिया गया। और एक बहुत बड़ा बात जो वीडियो के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है, बिल्ट इन ND filter. इसका सोनी जैसा ND filter नहीं है जो इलेक्ट्रॉनिकली चेंज करता है, लेकिन मतलब कैनन जैसा है कि फिल्टर व्हील है अंदर में जो खट खट करके आपका ND filter दे देगा। तो काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट हुआ कि ये सबको देख के एज ए टोटल सिस्टम के तौर पे देखते हैं तो काफ़ी लोग तो सिर्फ इसी बात पे ले लें भैया हमको शांति से एक ही बैटरी सीरीज से काम चल जाता है, चलो बहुत बढ़िया बात है। फिर टिल्टिंग स्क्रीन से भी काफ़ी लोग का होगा कि भैया मेरा केज बनता है, अब उसमें हम टच स्क्रीन को कैसे टच करें या कैसे यूज़ करें, दिक्कत हो जाता है, वो लोग उसी लिए खरीद लेंगे। ND filter वीडियो में बिना ND filter के काम नहीं चलता, घूम फिर के आपको खरीदना ही पड़ता है, तो वो भी समस्या सुलझा दिए। तो काफ़ी सारा फिजिकल इंप्रूवमेंट, मतलब इनका कोर सही था, कभी भी कोई नहीं बोल रहा था कि इनका प्रोसेसर ये मतलब प्रोसेसर में कोई दिक्कत है या सेंसर अच्छा आउटपुट नहीं दे रहा है, वो समय कभी डाउट ही नहीं था, बाकी सारा चीज़ गड़बड़ था, तो वो सबको काफ़ी सुधारा गया है 6K Pro में। अब बात करते हैं ये camera किसके लिए बनाया गया है, तो ये समझ लिया कि ये हाइब्रिड camera के तौर पे नहीं बनाया गया, ये मतलब सोनी का A7S III या कैनन का R5 जैसा camera नहीं है, ये सिर्फ एक काम करेगा, ये एक सिनी लेवल camera है। सिनी लेवल camera में कभी Autofocus नहीं आता, इसलिए आपको रेड में कभी Autofocus के बारे में कोई बात नहीं करेगा, आरई में कोई Autofocus के बारे में बात नहीं। वैसे ही Blackmagic में भी वही है कि Autofocus नहीं है, मतलब वन टच है कि मतलब आप टच कर रहे हैं तो वो फोकस है, फोकस ट्रैकिंग नहीं है कि जैसे सोनी हो या कैनन हो कि चेहरा आपका पकड़ लिया उस पर पकड़ा रहेगा, आप आगे पीछे आइए वो संभाल के रखा रहेगा, वैसा नहीं है। मतलब Autofocus ना मान के चले, और जो है भी वो कॉन्ट्रास्ट डिटेक्ट है, तो Autofocus तो भूल ही जाइए। तो सिनेमा जैसा बनाया गया, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इसके जो आ, मतलब प्रो फीचर्स हैं और जो इसके रो प्रोडक्ट्स हैं वो आम लोगों को काफ़ी फ्रस्ट्रेशन देगा। जैसे कि काफ़ी लोग मुझे कमेंट्स में लिखते हैं कि मुझे ये camera चाहिए, उसमें मुझे रॉ फाइल चाहिए। रॉ फाइल बहुत लोग जो ऐसे मुंह खोल के बोल रहे हैं उनको नहीं पता कि कितना जगह खाता है रॉ फाइल, मतलब का हार्ड ड्राइव पे हार्ड ड्राइव खत्म हो जाता है। लोग जो ये सब camera पे काम करते हैं उनको 2 टेराबाइट का SSD खरीदना पड़ता है, जो मतलब वो भी हाई स्पीड वाला, सेटा 3 वाला SSD से काम नहीं चलेगा, इनको चाहिए जो कि एटलीस्ट 1 Gbps पे रीड राइट कर सके, तब जाके रॉ फाइल के साथ काम किया जा सकता है। बहुत बड़ा होता है, और जितने बड़े प्रोडक्शन हाउस हैं उनको नेटवर्क अटैच स्टोरेज लेना पड़ता है, तब जाके उस सब फाइल को हैंडल किया जा सकता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी बात है कि ये आम लोगों को नहीं सूट करेगा, वो और परेशान हो जाएंगे। फुटेज की क्वालिटी बेमिसाल होगी, लेकिन वो फुटेज भी करना रखिएगा जब तक उसको कोई बैठ के सॉफ्टवेयर में पॉलिश ना करे। हाँ, अगर आप बैठ के पॉलिश करने लगते हैं तो ये बहुत दूर तक निखारने देता है, कंपेयर टू जो नॉर्मल सारे camera आते हैं 8 बिट में जो रुक जाते हैं, ज़्यादा आप निखार नहीं सकते।
टेन बिट काफ़ी निकाल सकते हैं। ये रॉ तक चला जाता है, फिर आपको टेंशन ही नहीं है। तो ये समझ लीजिए कि ये आम पब्लिक के लिए नहीं बनाया गया, जिनको सिनेमा में इंटरेस्ट है वही इसको अच्छे से कर पाएंगे। और ये डील के लिए काफ़ी तौर पे जो लोग स्टार्टिंग कर रहे हैं सिनेमा इंडस्ट्री में, उनके लिए एक इसमें बहुत अच्छा चीज़ है कि इसमें प्रो लाइसेंस मिलता है डाविंची रिजॉल्व का। डाविंची रिजॉल्व जेन्युइनली एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, कलरिंग के मामले में वो हमेशा से वर्ल्ड लीडर था, और धीरे धीरे चूँकि अडोबी अब सिर्फ लूटने पर आ गया है, कुछ कर नहीं रहा इंप्रूवमेंट, ये लोग धीरे धीरे अपना वीडियो एडिटिंग पैकेज कर रहे हैं। मेरा भैया तो पूरा चैनल इसी पे चलाता है, तो देखते देखते ये भी काफ़ी अच्छा हो गया है। तो अब आपके पास एक प्रो लेवल का वीडियो कलर ग्रेडिंग और एडिटिंग पैकेज एक साथ आपको मिल रहा है camera खरीदने के साथ ही, जो कि सॉफ्टवेयर काफ़ी महंगा होता है, तो वो बहुत बड़ी बात है। तो जैसे पिक्चर वाले स्टूडेंट हो जाएं या जिनको सिनेमा बनाना है, जिनको शॉर्ट मूवीज़ बनानी है, उनके लिए सूट करेगा। क्या इससे वेडिंग वेडिंग कर सकते हैं? कर सकते हैं, लेकिन वो पाइपलाइन आपका लंबा हो जाएगा, फजीयत होगा, मतलब right tool for the right job वाला बात है। तो ये थोड़ा सा नीश टाइप के प्रोडक्ट के तौर पर आपको देखना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसको Competition के कंपेयर में देखते हैं आम पब्लिक के हिसाब से। तो यहाँ पे समझिए कि अगर आप कैनन में घुसते हैं, कैनन आर फाइव आप खरीद सकते हैं, आप सीधे एट के रॉ तक पहुँच जाएंगे, जो कि इससे बड़ा है, और उसमें Autofocus मिलता है जो कि Blackmagic का काफ़ी बड़ा है, और इसमें आई बस भी बहुत अच्छा है कैनन ने दिया, यानी कि आपको एक्स्ट्रा गिम्बल उम्बल नहीं खरीदना पड़ेगा। तो ये काफ़ी बड़ी बात है। और दोनों में एक ही लेंस लगता है, मतलब आर एफ लेंस तो आप इसमें भी लगा सकते हैं, और इसमें आ, ये आर एफ लेंस तो आप सिर्फ इसी में लगा सकते हैं, इसमें ई एफ भी लगा सकते हैं, और आपका Blackmagic में ई एफ ही लगता है। तो ये तो कैनन की तरफ से काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और दूसरा एक और अच्छा ऑप्शन है सेवन, मतलब ए सेवन एस थ्री जो है, और जिनको फोर के से ही काम चल जाएगा लेकिन उनको चाहिए बाकी सारा चीज़ काफ़ी सिनेमा लेवल का हो, तो फोर के है, टेन बिट है, और लो लाइट के बारे में तो बात ही नहीं करना है, डिस्कशन ही नहीं करते हैं इसका लो लाइट के बारे में, तो वो भी दे दिया है। और आपका मेन Blackmagic को देखिएगा तो उसमें Autofocus नहीं है। Autofocus बात यह है कि देखते देखते सिनेमा को छूने लग रहा है Autofocus, चाहे वो सोनी ही हो चाहे वो कैनन ही हो, ये दोनों Autofocus को उस जगह पे ले आए कि सिनेमाटोग्राफर्स बोल रहे हैं यार नहीं नहीं मैं Autofocus पे भरोसा कर सकता हूँ। और ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मतलब आप देखते होंगे पुल फोकस पुलर करके एक बंदे का जॉब रहता है कि भैया तुम फोकस करो, एक बंदे को आपको खर्चा देना पड़ रहा है कि भैया तुम बस लेंस को फोकस करो। तो Autofocus काफ़ी इंपॉर्टेंट धीरे धीरे हो रहा है, खास करके छोटे क्रू में अगर आपको सारा काम करना है। फिर आई बस नहीं होना, आई बस दोनों camera में है, सोनी में ठीक ठाक आई बस है, कैनन में बहुत बढ़िया आई बस है। अब मेन घूम फिर के जो आपका आता है समस्या की एक फुल फ्रेम है, ये सारे आपका दाम थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा लेकिन फुल फ्रेम है, और आप इसको कंपेयर करेंगे सुपर थर्टी फाइव यानी कि ए पी एस सी साइज़ का। तो एग्जाम्पल के तौर पर जो सबसे भयानक मैंने बैकग्राउंड ब्लर देखा है अभी तक, मतलब बोके जिसे कहते हैं, वो देखा जैक स्नाइडर के कट में, जिसमें जोकर और बैटमैन बात करें, मतलब जोकर यहाँ पे है, उसके मुंह से यहाँ कार्ड निकला, चेहरा आउट ऑफ फोकस है। उतना डेप्थ ऑफ फील्ड छोटे सेंसर में लाने में आपकी बैंड बज जाने वाली है। आप हज़ार चीज़ लगा लीजिए, आप उसमें वो भी नहीं लगा पाएंगे क्योंकि आर एफ माउंट है, ये मतलब ई एफ माउंट है। मिररलेस माउंट रहता तो आप भले उसमें स्पीड बूस्टर लगा के कर पाते, वो फुल मतलब फुल फ्रेम में लाने में आपको थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा, आपको खरीदना पड़ेगा एफ वन पॉइंट एट खरीदना पड़ जाएगा, जो कि फुल फ्रेम में आराम से मिल जाता है, और एफ वन पॉइंट टू तक आप जा सकते हैं अब तो, वो भी मिल जाएगा। लेकिन अगर उतना सुपर थर्टी फाइव में करना चाहते हो, उतना भयानक शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड की यहाँ कार्ड है, कार्ड में फोकस है और यहाँ उसका चेहरा एकदम भयानक ब्लर हो जाता है, वो मुश्किल होगा। तो वही समझ लीजिए कि जिनको डेप्थ ऑफ फील्ड चाहिए, जिनको लो लाइट चाहिए, जिनको Autofocus चाहिए, वीडियो मांग भी रहे होंगे तो भी यही सब camera ज़्यादा सूट करेगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि वो सिनेमा camera है, सिनेमा वाले लोगों को गदगद रखेगा, बाकी सब लोग सिर्फ पीटेंगे भैया मैंने क्या खरीद लिया, मैंने सोचा क्यों नहीं कि भैया रॉ फाइल मतलब टेराबाइट में हार्ड ड्राइव खा जाता है, मुँह दिखाएगा। तो ये था मेरा presentation Blackmagic six K pro के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में हो। अगर ऐसा है लाइक करते, दूसरा शेयर करते, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की ज़रूर कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।